Guys इसमें जो आपको इंजन ऑप्शन मिलता है वो मिलता है फिएट सोर्स टू लीटर का टर्बो डीजल इंजन, जो कि आपने टाटा सफारी में भी देखा है, हैरियर में भी देखा है, Jeep Compass में भी देखा है। लोग ना माइलेज के लिए काफ़ी ज़्यादा कंसर्न रहते हैं एमजी की गाड़ी खरीदने से पहले। वो सोचते हैं कि यार सिंगल फिगर में ही हमें माइलेज मिलेगी। ऐसा गाइज यहाँ पे नहीं है, क्योंकि ये जो इंजन है ये डीजल इंजन है और पेट्रोल इंजन के कंपैरिजन में इसकी जो माइलेज है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त है। बट एक चीज़ से मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंट हुआ था कि आगे और पीछे कहीं भी आपको टाइप सी के पोर्ट्स नहीं दिए गए हैं। तो गाइस आज जो मेरे पास कार है ना ये है MG hector. और MG hector पे वैसे तो मैंने आपको काफी बार वीडियो दिखा दी अपने चैनल पे, लेकिन आज डिफरेंट ये है कि ये जो कार है वो हमारे पास डीजल वर्जन की फॉर्म में है। और जितना मैंने हेक्टर के रिव्यूज अभी तक बनाए अपने चैनल पे वो बनाए पेट्रोल वर्जन के, वो भी सीवीटी ट्रांसमिशन के साथ। अब ये काफी लोगों के लिए थोड़ा टर्न ऑफ फैक्टर भी हो सकता है कि ये जो डीजल वर्जन है ये ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के साथ हेक्टर में आता ही नहीं है, लेकिन पर्टिकुलरली मेरे लिए ये टर्न ऑन फैक्टर इसलिए रहा है क्योंकि मुझे ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन के कंपैरिजन में मैनुअल ट्रांसमिशन ज्यादा पसंद है। और 600 से 700 किलोमीटर ड्राइव करने के बाद जो भी इसमें एक्सपीरियंस फील किया है वो चीज आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। यानी कि ओवरऑल आप ये समझ सकते हैं कि प्रोज एंड कॉन्स या पॉजिटिव और नेगेटिव जो रहेंगे इस कार के, वो चीज़ आपको आज की इस वीडियो में पता लगने वाली है। तो इस वजह से अगर आप में से काफी सारे लोग MG hector को पसंद तो करते हैं लेकिन चाहते हैं कि माइलेज भी उन्हें अच्छी मिले, तो हेक्टर का आप डीजल वर्जन ऑप्ट कर सकते हैं। कितनी माइलेज देती है वो चीज़ मैं आपको बताऊंगा ड्राइव करते दौरान। पहले तो गाइस इसका वॉक अराउंड करने से पहले मैं आपको कुछ बेसिक चीजें बता देता हूं जो कि hector diesel को हेक्टर पेट्रोल से डिफरेंट बनाती है। डीजल वर्जन जो आता है इसका टॉप वेरिएंट में, उसमें आपको लेवल टू एडास के फीचर्स नहीं मिलते हैं। अगर आप MG hector लेना चाहते हैं और आपको एडास वाले फीचर्स चाहिए, उसमें ज्यादा टेक के शौकीन हैं, तो आपको इसका पेट्रोल वर्जन को ही ऑप्ट करना पड़ेगा, वो भी सीवीटी ट्रांसमिशन के साथ। अगर उसकी वीडियो आपको देखनी है हमारे चैनल पे तो ऊपर आई बटन पे क्लिक करके आप देख सकते हैं। तो आखिर खास बात क्या है इस डीजल वर्जन में, वो चीज मैं आपको बताता हूँ, और वो चीज है इसका इंजन। गाइस इसमें जो आपको इंजन ऑप्शन मिलता है वो मिलता है फिएट सोर्स टू लीटर का टर्बो डीजल इंजन, जो कि आपने टाटा सफारी में भी देखा है, हैरियर में भी देखा है, Jeep Compass में भी देखा है। और ये जो इंजन है ना इतना ज्यादा रेस्पॉन्सिव इंजन है, इतना ज्यादा रेस्पॉन्सिव इंजन है कि एक बार जब आप इसे ड्राइव करेंगे ना तो आप डेफिनेटली इसके फैन हो जाएंगे। फीचर्स यहाँ पे आपको काफी अच्छे खासे मिल जाते हैं, जैसे कि 360 डिग्री कैमरा भी आपको यहाँ पे मिल जाता है। बट जैसे कि मैंने आपको बताया कि फ्रंट में आपको रेडार नहीं मिल रहा है यहाँ पे, यानी कि इस वर्जन में आपको लेवल टू एडास के फीचर से कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा। ऑन रोड प्राइस जो होगा वो इस वेरिएंट का, टॉप वेरिएंट का मैं बता रहा हूँ, वो आपको पड़ेगा दिल्ली एनसीआर रीजन में 25.67 lakh rupees. Front profile guys इसके चेकआउट कर सकते हैं, यहाँ पे काफी मैसिव एमजी का लोगो मिलता है और जितना मैसिव इसका लोगो है उतनी मैसिव इसकी आपको ग्रिल मिलती है। साथ ही साथ क्रोम से गार्निशिंग इतनी बड़ी दे दी गई है जो कि इसकी रोड प्रेजेंस को कमाल का बना देता है। बाकी यहाँ पे आपको कॉर्नरिंग हेडलैम्प्स का सेटअप मिलता है और जो इसका पूरा थ्रो है ना लाइट का, वो बहुत ही ज्यादा अमेजिंग है।
सेवन डेज से मैं इसको जब यूज़ कर रहा हूँ तो जाहिर सी बात है उसमें सिक्स नाइट भी आ जाती है, तो मैं इसकी हेडलैम्प्स की इंटेंसिटी से काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाइड रहा। तो ओवरऑल MG hector का वीडियोस और वॉक राउंड बेसिकली आपने काफ़ी बार देख लिया होगा। हम आज थोड़ा सा डिफरेंट करने वाले हैं। मैं आपको बताने वाला हूँ कि मैंने इसे जितना भी अभी तक इसे ड्राइव किया है तो मेरा जो एक्सपीरियंस रहा है वो क्या रहा है और मैं आपको कौन सी गाड़ी रिकमेंड करूँगा, इसका पेट्रोल वर्जन करूँगा या फिर इसका डीजल वर्जन करूँगा। सबसे पहले तो जैसे कि मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बता दिया था कि गाड़ी जो है वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की है, लेकिन गाइज इसमें आपको सिर्फ मैनुअली ट्रांसमिशन मिलता है, यानी कि अगर आप ऑटोमेटिक के शौकीन है या अगर आप चाहते हैं कि 25 लाख रुपए मैं खर्च करूं लेकिन मुझे एक आरामदायक राइड मिले वो भी सिटी में, तो गाइज हो सकता है आप में से काफ़ी सारे लोगों को मैनुअल ट्रांसमिशन ज़्यादा ना पसंद हो। लेकिन पर्टिकुलरली अगर मेरी बात करें तो मुझे जो है वो मैनुअल ट्रांसमिशन काफ़ी ज़्यादा पसंद है। उसका रीज़न ये है कि मैं अपनी मर्ज़ी से गियर्स को जब मर्जी शिफ्ट करके अपने हिसाब से इसे ड्राइव कर सकता हूँ, तो वो चीज़ मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद है। दूसरा क्या है ना, इसका जो इंजन ऑप्शन मिलता है ना, इतना ज़बरदस्त इंजन है इसमें आपको मिल जाता है, क्योंकि गाइज यहाँ पे आपको Fiat source turbo diesel engine मिलता है और काफ़ी ज़्यादा रेस्पॉन्सिव परफॉर्मेंस है इसकी। इंजन जो है वो फोर सिलेंडर यूनिट के साथ आता है। पहले तो रिफाइनमेंट जो है ना वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की है इंजन की, दूसरा परफॉर्मेंस जो है ना वो भी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। ड्राइव करते दौरान मैं बताऊंगा, लेकिन अभी मैं थोड़ा सा आपको बेसिक सा आइडिया देता हूँ इंजन कैसा डेवलप करता है पावर को। और ये जो इंजन है वो प्रोड्यूस करता है nearly 170 PS of power and 350 newton metres of torque. बहुत ही ज़्यादा रेस्पॉन्सिव है, लोअर एंड टॉर्क जो है इस इंजन का वो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। और दूसरी मज़ेदार बात यह है कि गाड़ी जो है उसका साइज़ आप एक बार देख सकते हैं, हैवी फील होती है गाड़ी, लेकिन स्टिल ये जो इंजन है वो इतना ज़्यादा परफेक्टली इससे सिंक होता है ना, मतलब कि ऐसा आपको बिल्कुल भी फील नहीं होगा कि गाड़ी हैवी है और इंजन किसी तरह से अंडर पावर फील हो रहा है। अच्छा, दूसरी बात क्या है, लोग ना माइलेज के लिए काफ़ी ज़्यादा कंसर्न रहते हैं एमजी की गाड़ी खरीदने से पहले। वो सोचते हैं कि यार सिंगल फिगर में ही हमें माइलेज मिलेगी। ऐसा गाइज यहाँ पे नहीं है, क्योंकि ये जो इंजन है ये डीजल इंजन है और पेट्रोल इंजन के कंपैरिजन में इसकी जो माइलेज है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त है। मतलब कि आप मान सकते हैं मोटा मोटा कि सिटी में ये जो है वो कार हमें 10 से 11 किलोमीटर पर लीटर की माइलेज दे देती है। और अगर बात करूँ हाईवे पे तो इसका जो माइलेज है हाईवे पे वो रहता है 14, 15, 16, ऐसे ऐसे करके इसका माइलेज फिगर वेरी कर सकता है हाईवे पे और डिपेंड कर सकता है आपके ड्राइविंग हैबिट्स के हिसाब से भी। बट ओवरऑल इसकी जो माइलेज है वो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद इसलिए भी आई है क्योंकि इससे पहले जो मीडिया रिव्यू यूनिट मेरे पास आया था वो आया था इसका पेट्रोल वर्जन वाला वेरिएंट, और जब मैंने उसे ड्राइव किया था तो उसकी माइलेज जो है वो बहुत ज़्यादा नहीं थी। जाहिर सी बात है इतनी बड़ी साइज़ में अगर कोई पेट्रोल वर्जन आपको मिलता है तो माइलेज वो बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं दे पाती। लेकिन मुझे मज़ा इसलिए आ रहा है इसको ड्राइव करके क्योंकि डीजल वर्जन है और डीजल वर्जन की जो परफॉर्मेंस और माइलेज दोनों ही है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त है। फ्रंट प्रोफाइल देखेंगे ना आप इसकी तो बहुत ही ज़्यादा क्लासी लगती है। स्पेशली ये वाली ग्रिल आप देखेंगे ना तो ये भी बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगती है। और साथ ही साथ फ्रंट में आपको यहाँ पे एक कैमरा मिल जाता है, 360 डिग्री कैमरा वाला फीचर है। लेकिन सैडली बात यह है कि जो लोग एडास के लिए एमजी को कंसिडर करना चाहते थे वो चीज़ यहाँ पे आपको नहीं मिलती, क्योंकि गाइस हेक्टर के डीजल वर्जन में एडास आपको मिलता ही नहीं है। और I must say कि एमजी का जो एडास है ना, जो पेट्रोल वर्जन में आता है, वो बहुत ही ज़्यादा प्रेसाइज है। ये देख सकते हैं गाइस, ये जो इंटीरियर है ना इसका काफ़ी ज़्यादा प्रीमियम लगता है। यहाँ पे बड़ा सा टच स्क्रीन डिस्प्ले मिलता है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन मिलेगा आपको यहाँ पे। अच्छा दूसरा बात, अगर आपने हेक्टर का पेट्रोल वर्जन ड्राइव किया है तो आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि उसका जो सेंट्रल कंसोल है ये वाला बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगता है। उसका रीज़न ये है कि पहले तो वो जो सीवीटी ट्रांसमिशन वहाँ पे आपको देखने को मिलता है वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियमनेस बढ़ाता है उसकी। दूसरा क्या है, ईपी भी आपको मिलता है वहाँ पे, जहाँ पे आप देख सकते हैं आपको मैनुअली हैंड ब्रेक मिलता है। तो काफ़ी लोगों को लग सकता है कि यार पेट्रोल वर्जन में जो सेंट्रल कंसोल है ना वो ज़्यादा प्रीमियम है इसके कंपैरिजन में। बट स्टिल मैं आपको बता दूं कि अगर आप एक एंथुजियास्ट हैं और अगर आप ड्राइविंग को ज़्यादा प्रेफर करते हैं फीचर्स के कंपैरिजन में, तो डेफिनेटली ये गाड़ी आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी पेट्रोल वर्जन के कंपैरिजन में। अगला जो मुझे सबसे ज़बरदस्त पॉइंट लगा इसका, वो लगा इसका रियर सीट कैबिन। देख सकते हैं गाइस यहाँ पे आपको पहले तो अपॉल्स्ट्री जो है वो बहुत ही ज़्यादा प्रीमियम लगती है, वाइट कलर की अपॉल्स्ट्री है, थोड़ा सा गंदे होने का चांसेस रहता है, लेकिन जो स्पेस और कंफर्ट है ना वो अनबीटेबल है। मतलब कि अपने सेगमेंट में सबसे ज़्यादा इसमें आपको व्हील बेस भी मिल जाता है, अपने सेगमेंट में लेग रूम, हेड रूम और शोल्डर रूम जो है वो आपको सबसे ज़्यादा मिल जाता है। कभी अगर आप इस सेगमेंट में कंफ्यूज हो कि स्पेस में कौन सी गाड़ी आपके लिए अच्छी रहेगी, तो एक बार आप कंपेयर कर सकते हैं इसको या इसके सेगमेंट की दूसरी कार, जैसे कि जैसे कि Tata Harrier इसका सबसे बड़ा राइवल है, उसे आप कंपेयर कर सकते हैं स्पेस में, तो आपको ये चीज़ पता लग जाएगी कि हेक्टर का जो स्पेस है ना और लेग रूम है, पूरा शोल्डर रूम है, हेड रूम है, ये बहुत ही ज़्यादा कमाल का है। सनरूफ जो है वो आपको बहुत ही बड़े साइज़ की मिलती है। अभी मैंने इसे पूरा ओपन नहीं किया है, बट जैसे इसे ओपन करेंगे तो बहुत ही बड़े साइज़ की सनरूफ मिलती है। पैनोरामिक सनरूफ है ऑब्वियसली, और यहाँ पे आपको मिल जाता है रियर एसी वेंट। तो कंफर्ट का यहाँ पे काफ़ी ध्यान दिया एमजी ने। बट एक चीज़ से मैं थोड़ा सा डिसअपॉइंट हुआ था कि आगे और पीछे कहीं भी आपको टाइप सी के पोर्ट्स नहीं दिए गए हैं। अच्छा एक और चीज़ है कि टाइप सी के पोर्ट तो नहीं दिए हैं, लेकिन वायरलेस चार्जिंग की फैसिलिटी आपको मिल जाती है, तो उसका भी आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छा तीसरी चीज़ जो मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई इसकी, वो लगा इसका बूट स्पेस। ये देख सकते हैं गाइस आप, स्पेस जो है ना यहाँ इतना भर भर के आपको मिलता है ना, मतलब कि फ्रंट में तो मैंने आपको दिखाई दिया, रियर में भी आपको दिखा दिया, और ये बूट स्पेस आपको मिल जाता है ना। 587 लीटर्स का बूट स्पेस ये गाड़ी आपको ऑफर करती है। जाहिर सी बात है सेगमेंट बड़ा है इसका, तो बूट स्पेस भी ज़्यादा अच्छा होगा। और यहाँ पे जो पार्सल शेल्फ आपको मिलता है ना, इसे आप कुछ ऐसे एडजस्ट कर सकते हैं, और अब ये काफ़ी ज़्यादा नीट एंड क्लीन डिज़ाइन वाला लगता है। बाकी यहाँ पे एक बार वाइड से देख लो आप कितनी ज़्यादा स्पेशियस है, और लुक्स में भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगती है। रेड कलर का ऑप्शन जो है वो इसकी रोड प्रेजेंस को और भी ज़्यादा बढ़ा रहा है। एलॉय व्हील्स भी आप देख सकते हैं 18 इंचेस के मिलते हैं। और मज़ेदार बात यह है कि ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स आपको मिल जाते हैं, मतलब कि फ्रंट में भी मिलेंगे और पीछे भी आपको देख सकते हैं कि यहाँ पे भी आपको डिस्क ब्रेक्स का ऑप्शन दिया गया है। Fiat source Multijet second engine है, बहुत ही ज़्यादा Well known engine है, ग्लोबली ये इंजन जो है वो काफ़ी सारी कार्स में यूज़ होता है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि हैरियर में भी यूज़ होता है, सफारी में भी यूज़ होता है। और पैकिंग आप देखेंगे तो बहुत ही ज़बरदस्त है, परफॉर्मेंस भी आपको काफ़ी अच्छी देता है, मतलब कि 170 P S of power and 350 newton metres का टॉर्क इंजन प्रोड्यूस करता है। लोअर एंड टॉर्क बहुत ही ज़बरदस्त है इसका। तो ये छोटी मोटी फिट एंड फिनिश या फिर इंसुलेशन इस टाइप का ध्यान जो है ना एमजी ने काफ़ी अच्छे से रखा है। अब चलते हैं क्विकली ड्राइव पे। मैं फीचर पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करूंगा, मैं ड्राइव करते दौरान आपको बताता हूँ कि इसकी इंजन की परफॉर्मेंस क्या है और कैसे इसका इंजन डिफरेंस क्रिएट कर देता है इसमें और इसके पेट्रोल वर्जन में। सबसे पहले अगर बात करें इस इंफोटेनमेंट सिस्टम की, तो 14 इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ पे आपको मिलता है। काफ़ी बड़े साइज़ का है, देख देखने में ही आपको पता लग रहा है। लेकिन गाइज ये जो इंफोटेनमेंट सिस्टम है ना, ये बेसिकली एक डिस्ट्रैक्शन भी है, तो इस वजह से अगर आप इसे ड्राइव कर रहे हैं तो आपको ध्यान में रखना पड़ेगा कि आप इसे बार बार यूज़ ना करें। और वॉइस कमांड के ज़रिए भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं, जैसे इसका एसी ऑन कर सकते हैं या सनरूफ ओपन करवा सकते हैं। अब स्टीयरिंग व्हील आप देखेंगे ना तो आपको डिफरेंस ऑलरेडी क्लियर हो ही जाएगा कि इसमें और इसके पेट्रोल वर्जन के टॉप वेरिएंट में क्या डिफरेंस है। वहाँ पे आपको एडेप्टिव क्रूज कंट्रोल या दूसरे एडास के फीचर्स मिलते हैं, जैसे कि एमजी पायलट हो गया, तो यहाँ पे आपके पास वैसे कोई फीचर नहीं रहता है डीजल वर्जन के टॉप वेरिएंट में। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक रेगुलर क्रूज कंट्रोल हमें देखने को मिल रहा है, जो कि एक स्पीड लिमिटर के साथ रहता है। ये देख सकते हैं गाइस, ये जब पुल मिलता है ना आपको इसके डीजल वर्जन में, ये डेफिनेटली आपको इंप्रेस कर देगा, क्योंकि यहाँ पे आपको मिलता है फिएट सोज 2 लीटर का टर्बो चार्ज डीजल इंजन, और ये जो इंजन है ये प्रोड्यूस करता है nearly 170 PS of power and 350 newton metres of torque. तो काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड इंजन है पहले तो इंजन, और दूसरा क्या है कि ये जो इंजन है वो रेस्पॉन्सिव भी बहुत ज़्यादा है। लोअर एंड टॉर्क इसका काफ़ी अमेजिंग है, लेकिन जब ये आप टॉप एंड में जाएंगे ना धीरे धीरे, तब जाके ये रेस्पॉन्सिवनेस बहुत ज़्यादा नहीं रखेगा, बट बट स्टिल इसका जो लो एंड है और इसकी जो मिड रेंज है वो बहुत ही ज़्यादा रेस्पॉन्सिव है। ये मैंने फोर्थ गियर पे लगाया, अब ये देख सकते हैं, ये मैं पुल कर रहा हूँ, इंजन थोड़ा वोकल हो रहा है, बट इसका जो टॉर्क बैंड है वो काफ़ी ज़्यादा लंबा है और it's keep pulling pulling pulling, तो बड़ा मज़ा आता है इसको ड्राइव करने में, स्पेशली पेट्रोल वर्जन के कंपैरिजन में। लेकिन सबसे अमेजिंग चीज़ ये लगती है कि जब आप इसे इनिशियली चलाते हैं या ड्राइव करते हैं तो क्योंकि मैनुअल ट्रांसमिशन है, इस वजह से आप इसका प्रॉपर यूटिलाइज तब कर सकते हैं जब आपको हाई टॉर्क चाहिए हो, जैसे कि आप हिली एरिया में ड्राइव कर रहे हैं या थोड़ा सा ऑफ रोडिंग पैच में ड्राइव कर रहे हैं, तब जाके ये जो मैनुअल ट्रांसमिशन है ये थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। मैं ये चीज़ इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि मैंने MG hector का पेट्रोल वर्जन को ज़्यादा एक्सपीरियंस किया है। उसी के साथ गाइस यहाँ पे बात करें अगर स्टीयरिंग की, तो स्टीयरिंग हमेशा से इसका बहुत ज़्यादा हैवी नहीं रहा है, लाइट ही स्टीयरिंग व्हील रहा है इसका, तो इस वजह से इसे ड्राइव करने में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आपको सिटी में देखने को नहीं मिलती। मतलब कि ऐसा फील नहीं होगा कि आप एक बड़े साइज़ की कोई व्हीकल को ड्राइव कर रहे हैं, बहुत ही आराम से इसके स्टीयरिंग को आप टर्न कर सकते हैं। आपको पता होगा कि एमजी ने एस्टर में जो अपना स्टीयरिंग फीडबैक को कंट्रोल करने के लिए ऑप्शन दिए ना कुछ, उसी तरह का यहाँ पे भी थोड़ा सा होता तो हम इसके स्टीयरिंग को डायनेमिक मोड पे शिफ्ट करके हाईवे पे से हाई स्पीड में ड्राइव करते वक्त परफॉर्मेंस कार वाला फील भी ले सकते थे, बट इसका जो स्टीयरिंग व्हील है उसका फीडबैक डिसेंट ही है। अच्छा, बॉडी रोल थोड़ा सा यहाँ पे हमें देखने को मिलता ही मिलता है, ये चीज़ मैंने आपको इसके पेट्रोल वर्जन में बताई थी। और इनफैक्ट डीजल वर्जन जो है ना, इसका इतना ज़्यादा रेस्पॉन्सिव है, आप बस थ्रॉटल प्रेस करेंगे क्विक ये रिस्पॉन्ड करेगी। तो इस वजह से कई बार ऐसा होता है कि हम ओवरटेक करते हैं तब जाके बॉडी रोल हमें थोड़ा सा फील होता है। बट ओवरऑल ये जो गाड़ी है वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है ड्राइव करने में, और लॉन्ग जर्नी पे आप इसको एक बार ले जाएंगे ना तो डेफिनेटली आप इसके फैन हो जाएंगे। अब अगर सस्पेंशन की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि थोड़ा सा बॉडी रोल मिलता है कार में, तो इसका रीजन यही है कि इसके जो सस्पेंशन है वो बहुत ज़्यादा स्टिफर साइड पे नहीं है। इस वजह से कैबिन में ना आपको किसी भी तरह से पॉट होल्स वगैरह या बहुत ज़्यादा हाई बम्प फील नहीं होते हैं। बहुत ही अच्छी राइड क्वालिटी आपको यहाँ पे मिल जाती है। लेकिन जब सस्पेंशन को यहाँ पे सॉफ्ट रखा गया है तो उसका एक मेजर डिसएडवांटेज यही है कि गाड़ी में बॉडी रोल आपको थोड़ा सा फील होगा ही होगा। ये स्लाइट हल्की सी इस तरफ टिल्ट होती है, बॉडी रोल थोड़ा सा रहता है, बट ओवरऑल ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा आपको फील होगा या ऐसा कोई ड्राइव करते दौरान आपको कोई डिस्कम्फर्ट फील होने वाला है। मज़ा आता है पुल करने में इसको इस डीजल वर्जन के साथ। पर ये जो मज़ा है ना गाइस, वो सिर्फ आपको मैनुअल ट्रांसमिशन दे सकता है, जैसा कि अभी हम इस वक्त है। और सिक्स स्पीड का मैनुअल है, अभी सिक्स्थ गियर पे ये ये टॉप एंड थोड़ा सा इसका बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्सिव नहीं फील होता, बट इसका लोअर एंड और मिड रेंज जो है ना इसकी बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है। तो सी परफॉर्मेंस जो है वो काफ़ी अच्छी है इस डीजल वर्जन की, और डेफिनेटली ये आपको पसंद आएगा, स्पेशली अगर हम पेट्रोल वर्जन से इसे कंपेयर करें तो। एक और चीज़ मज़ेदार बात मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि गाइस, कई बार आपने देखा होगा कि डीजल वर्जन वाली कार में जब हम कार को स्टार्ट करते हैं तो ये गियर नॉब जो है ना, ये थोड़ा सा वाइब्रेट होता हुआ फील होता है हमें, बट ऐसा यहाँ पे कोई फील नहीं होता। इतना अच्छा खासा यहाँ पे गियर लीवर दिया हुआ है कि यहाँ पे किसी भी तरह का आपको वाइब्रेशन फील नहीं होगी। दूसरा, इंजन में बहुत ज़्यादा हार्शनेस नहीं है, ऑल्दो इंजन जो है वो थोड़ा सा लाउडर साइड पे है, बट स्टिल यहाँ पे वाइब्रेशन और हार्शनेस किसी तरह की फील नहीं होगी। अब आप मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपको कैसे लगी MG hector का डीजल वर्जन, और वीडियो को अब एंड करते हैं। ओके, तो गाइज ये था MG hector diesel version का एक, एक डिटेल रिव्यू, और आपको ये रिव्यू कैसा लग रहा है और क्या आपको MG hector diesel लेनी है या पेट्रोल लेनी है, I think आपने अभी तक डिसाइड कर लिया होगा। मेक श्योर कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें कि आप डीजल ज़्यादा प्रेफर करेंगे या पेट्रोल प्रेफर करेंगे और क्यों। बाकी अभी एक आध दिन मेरे पास और बची हुई है, तब तक मैं क्या करता हूँ, तो थोड़ा सा और ड्राइव करता हूँ और मज़े करता हूँ इससे, क्योंकि इसकी जो माइलेज है ना वो काफ़ी ज़्यादा कमाल की है। तब तक के लिए मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thanks for watching.